नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे टमाटर के टॉप थ्री वैरायटी की, जिसे आप ठंडे के मौसम में लगा सकते हैं। इस वीडियो में इन तीनों वैरायटी के बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी, तो वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि जो टॉप वन में टमाटर की वैरायटी है उसे अंत में बताया गया है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। जो तीसरे नंबर पर टमाटर की वैरायटी आती है उसका नाम अभिलाष है, जिसे सेमनिस कंपनी बनाती है। आइए इसके बारे में जानते हैं। इसका फलों का रंग आकर्षक लाल होता है। औसत फल वजन 80 से 100 ग्राम तक होता है। पहली तोड़ाई पैंसठ से 70 दिनों में हो जाती है। फलों के आकार की एकरूपता होती है और इसका औसत उपज पाँच से छः मीट्रिक टन पर एकड़ होता है। और जो दूसरे नंबर पर टमाटर आती है उसका नाम saaho है, जिसे सिंजेंटा कंपनी बनाती है। आइए इसके बारे में भी जानते हैं। फलों का रंग इसका भी आकर्षक लाल होता है। औसत फल का वजन 80 से 100 ग्राम, पहली तोड़ाई 70 से 75 दिनों में, औसत उपज 15 से 20 मीट्रिक टन पर एकड़, औसत फल एक पौधे में 8 से 10 केजी। फलों का आकार फ्लैट गोला होता है। और जो पहले नंबर पर जो टमाटर की वैरायटी आती है उसका नाम टी ओ दस संतावन है। इसे भी सिंजेंटा कंपनी ही बनाती है। तो आइए इसके बारे में जानते हैं। लंबी दूरी तक परिवहन के लिए उपयुक्त होता है। अधिक उत्पादन, ठोस और चमकदार फल होते हैं। उपज 20 से 25 मीट्रिक टन पर एकड़। फलों का औसत वजन 80 से 100 ग्राम। औसत फल एक पौधे में 15 से 20 केजी। पहली तोड़ाई 60 से पैंसठ दिनों में। इन तीनों टमाटर की वैरायटी को आप लगा सकते हैं, क्योंकि इन सब का फल का आकार अच्छा होता है, उपज ज़्यादा है और रोग के प्रति सहनशील है। और अगर आप इसे ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाकर ख़रीद सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए फ्लैश किए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.